नमस्कार, मैं अम्बी वर्मा और आप देख रहे हैं today twenty four news national. तो चलिए आज की कुछ खास खबरों की तरफ आगे बढ़ते हैं।
जम्मू-कश्मीर के पुलवामा में एनकाउंटर, सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को घेरा, सरेंडर करवाने के लिए एक के माता पिता को बुलाया, दोनों तरफ से फायरिंग जारी। जम्मू-कश्मीर के पुलवामा जिले के निहामा क्षेत्र में सोमवार यानी तीन जून सुबह से आतंकवादियों के साथ सुरक्षा बलों की मुठभेड़ चल रही थी। दोनों तरफ से फायरिंग जारी है। सुरक्षा बलों ने आतंकियों को घेर रखा है। दो आतंकियों के छिपे होने की खबर है। एक सीनियर पुलिस अधिकारी ने बताया कि पुलिस और सेना की एक ज्वाइंट टीम निहामा में घेराबंदी और सर्च ऑपरेशन शुरू किया था। इसी दौरान छिपे हुए आतंकियों ने उन पर हमला कर दिया। इसके बाद दोनों तरफ से फायरिंग शुरू हो गई। मुठभेड़ में घिरे एक आतंकी की पहचान रियाज डार के रूप में की गई है। उसके परिवार को मुठभेड़ स्थल पर बुलाया गया है ताकि उनके कहने पर वह सरेंडर कर दे। घटना को लेकर अभी और कोई जानकारी आना बाकी है।
कश्मीर में एक महीने के भीतर आतंकियों के साथ मुठभेड़ की ये दूसरी घटना है। इससे पहले सात मई को कुलगांव में मुठभेड़ के दौरान सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को मार गिराया था। इनमें एक आतंकी लश्कर का टॉप कमांडर बासित डार था। बासित पर दस लाख रुपए का इनाम था। वह कश्मीर में कई लोगों की हत्या में शामिल था। मारे गए दूसरे आतंकी का नाम फहीम अहमद था। वह ओवरग्राउंड वर्कर था जो आतंकियों की मदद करता था।